हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं bams 2nd year के सब्जेक्ट रसशास्त्र में जो पारद चैप्टर है दोस्तों, उस पारद चैप्टर के Part 4 के बारे में। दोस्तों इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ में पारद चैप्टर के ही Part 3 के बारे में डिस्कस किया था और उस वीडियो में मैंने आपको टोटल मिलाकर के दो टॉपिक बताए थे, जिसके अंदर सबसे पहला जो टॉपिक था वो हमारा था कि अष्टविध संस्कार जो है वो कौन-कौन से, मतलब पारद के जो टोटल मिलाकर के 8 संस्कार बताए हुए वो कौन-कौन से हैं। और उसके बाद में जो सेकंड टॉपिक मैंने आपको उस वीडियो में बताया था दोस्तों वो था कि पारद की गतियाँ जो है वो कौन-कौन सी होती है इसके बारे में। दोस्तों आज की वीडियो में जो Part 4 है उस Part 4 के अंदर टोटल मिलाकर के 3 टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहले देखेंगे कि जारण कर्म या जारणा कर्म जो है वो क्या होता है। उसके बाद में सेकंड टॉपिक होगा आज की वीडियो का कि पारद में मूर्छना जो है वो क्या होती है, मतलब मूर्छना कर्म जो है वो क्या है। और आज की वीडियो में जो दोस्तों लास्ट टॉपिक होगा वो लास्ट टॉपिक होगा कि पारद कज्जली निर्माण जो है वो किस तरह से किया जाता है। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला टॉपिक है वो है कि जारण या जारणा कर्म जो है वो क्या होता है। दोस्तों इसमें सबसे पहले देखेंगे कि जारण या जारणा कर्म की जो डेफिनेशन है वो क्या है। उसके बाद में इसी टॉपिक के अंदर सेकंड पॉइंट होगा कि उसके यूज जो है वो क्या है, मतलब ये जारण या जारणा कर्म जो है वो पारद के लिए क्यों किया जा रहा है। इसके बाद दोस्तों तीसरा पॉइंट होगा इस टॉपिक का वो होगा कि जारणा के भेद जो है वो कौन-कौन से बताए गए, मतलब कि टाइप्स ऑफ जारणा जो है वो क्या है। और इसी टॉपिक के अंदर जो लास्ट पॉइंट होगा दोस्तों वो होगा कि जारण कर्म जो है वो किस तरह से किया जाता है, मतलब जारण कर्म का जो ऑर्डर है वो क्या होता है उसके बारे में देखेंगे। दोस्तों जारण कर्म में सबसे पहले अगर डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन के लिए दोस्तों आपको मैं टोटल मिलाकर के दो लाइनें बताऊँगा, उन दो लाइनों से मैं आपको डेफिनेशन को समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो इसमें दोस्तों पहली जो लाइन है उसमें तो आपको श्लोक देखने को मिल रहा है और सेकंड लाइन जो है वो हिंदी में लिखी हुई है। इसको पहले पढ़ के देखते हैं एक बार कि इसमें क्या लिखा हुआ है, उसके बाद में आपको समझाता हूँ कि डेफिनेशन जो है वो क्या बनेगी। तो दोस्तों श्लोक में कुछ इस तरह से लिखा हुआ है कि जारणा ही नाम गालन पातन व्यतिर एकेन ग्रस्त गण हेमादि रसस्य पूर्व अवस्था प्रतिपन्नत्वम, ठीक है। और हिंदी में जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है कि विभिन्न यंत्रों की सहायता से पारद में गंधक आदि द्रव्यों को जीर्ण करना। दोस्तों इस पहले श्लोक में और सेकंड जो हिंदी में लिखी हुई लाइन है इसमें दो शब्द आपको ध्यान में रखने और उनसे मैं पूरी डेफिनेशन आपको समझाऊंगा। पहला शब्द तो है कि गालन पातन व्यतिर एकेन और दूसरा है गंधक आदि, ठीक है। इसमें दोस्तों गालन पातन व्यतिर एकेन का मतलब है कि गालन क्रिया पातन क्रिया, ये जो अलग-अलग क्रियाएं होती है इन क्रियाओं का प्रयोग किए बिना अगर गंधक आदि द्रव्य को, अब गंधक आदि का मतलब क्या है, गंधक आदि का मतलब होता है कि गंधक जो है वो एक तरह से महारस साधारण उपरस इन सब के अंदर ही है, ठीक है। तो गंधक आदि का मतलब है कि धातु उपधातु महारस उपरस साधारण रस रत्न या उपरत्न जो भी है इनमें से कोई सा भी आप ले सकते हो, उनको पारद के साथ में लेकर के, ठीक है, यंत्र में रखना है और यंत्र में रख करके अगर आप इन द्रव्यों के साथ में इस पारद को जीर्ण करते हो तो ये जीर्ण करने की जो प्रक्रिया है दोस्तों, इस प्रक्रिया को जारण या जारणा कर्म के नाम से जाना जाता है। तो एक्चुअल में डेफिनेशन किस तरह से बनेगी कि विभिन्न यंत्रों की सहायता से बिना किसी गालन पातन क्रिया के गंधक आदि द्रव्यों को जीर्ण करना क्या कहलाता है, जारण कर्म कहलाता है। एक बार और मैं आपको डेफिनेशन समझाता हूँ।
ठीक है, तो डेफिनेशन कुछ इस तरह से बनेगी दोस्तों कि बिना किसी गालन पातन आदि क्रियाओं के विभिन्न यंत्रों की सहायता से पारद में गंधक आदि द्रव्यों को जीर्ण करने की जो क्रिया है या क्रम है वही क्या कहलाता है, जारण कर्म या जारणा कर्म कहलाता है। ठीक है, सेकंड बात करते हैं दोस्तों कि इसका यूज क्या है। अब पारद के अंदर मैंने आपको अष्टविध संस्कार बताए थे, तो उसमें भी मैंने बताया था कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है, और उसी के साथ साथ मैंने उससे पहले वाली जो वीडियो थी उसमें पार्ट टू के अंदर मैंने आपको शोधन के बारे में बताया था, तो उस टाइम पे मैंने आपको बोला था कि शोधन क्यों किया जाता है। तो अब यहाँ पर भी मैं आपको बताता हूँ कि जारण या जारणा कर्म जो है वो पारद के लिए क्यों किया जाता है। तो दोस्तों अगर जारण कर्म के यूज़ की बात करें तो यूज़ में लिखा हुआ है कि पारद अष्ट संस्कारित हो या हिंगुल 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 उत्पन्न पारद हो, यदि उसमें छः गुना गंधक का जारण न किया गया हो तो उसमें रोग तो उसमें रोगनाशक शक्ति पूर्ण रूप से नहीं आती है। इसलिए पारद में रोगनाशक शक्ति रसायन गुण उत्पन्न करने के छः गुणों से युक्त गंधक का जारण जो है अवश्य करना चाहिए। मतलब क्या है, सीधी सीधी बात यह कि इससे पहले वाली जो मैंने पार्ट थर्ड आपको पढ़ाया था तो उसमें मैंने आपको बोला था कि अष्ट संस्कार जब करते हैं पारद के तो उसके परिणाम स्वरूप पारद जो एक रसायन की तरह काम करने लगता है, उसमें व्याधिनाशक क्षमता जो उत्पन्न हो जाती है, अलग अलग रस अलग अलग तरह की रस औषधियों के निर्माण में अपन उसका यूज़ में ले सकते हैं, उसमें किसी भी प्रकार की अशुद्धि जो है वो नहीं होती है। लेकिन दोस्तों जारण कर्म इसलिए किया जाता है क्योंकि जो आपके आपको पारद अष्टविध संस्कार के परिणाम स्वरूप प्राप्त हुआ है, उस अष्टविध संस्कार के परिणाम स्वरूप प्राप्त होने वाले पारद में रसायन के रूप में कार्य करने की शक्ति भी है और उसी के साथ साथ व्याधि नाशक शक्ति भी है। ठीक है, लेकिन जो व्याधि नाशक शक्ति और रसायन के रूप में कार्य करने की शक्ति है वो हंड्रेड परसेंट नहीं है। हंड्रेड परसेंट नहीं है का मतलब है कि हो सकता है कि उसमें ninety nine point nine nine percent जो है वो हो, लेकिन एक zero point one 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 percent तो उसमें कुछ ना कुछ कमी है। इस वजह से वो पूर्ण रूप से जो है रसायन के रूप में और पूर्ण रूप से व्याधिनाशक योग के रूप में जो है काम नहीं कर पा रहा है। ठीक है, तो इस कंडीशन में क्या है कि उसमें कंप्लीट रूप से रोगनाशक शक्ति जो है वो लाने के लिए और उसी के साथ साथ जो है रसायन गुण उत्पन्न करने के लिए अपने को क्या करना पड़ता है कि जो छः गुणों से युक्त जो गंधक है उस छः गुणों से युक्त गंधक का गंधक के साथ में पारद का जो है क्या करना पड़ता है, जारण कर्म करना पड़ता है। और, और इस जब और जब दोस्तों इस जारण कर्म को यूज़ में लेते हैं तो इस जारण कर्म के परिणाम स्वरूप जो भी पारद अपने को प्राप्त होता है वो पारद हंड्रेड वन परसेंट जो है वो रोगनाशक शक्ति से पूर्ण होता है और उसी के साथ साथ वो रसायन के गुण के रूप में भी काम करने वाला होता है। तो इसलिए जारण कर्म किया जाता है। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको पिछले वाली वीडियो में बोला था कि संस्कार से आप पारद को पूरा का पूरा शुद्ध प्राप्त कर लेते हो, लेकिन तो भी कुछ ना कुछ रह गया हो या फिर हो सकता है कि उसमें जो है ना अभी भी कुछ ना कुछ कमी हो, अभी भी और अपने को अच्छा जो है वो पारद प्राप्त हो सकता है जिसमें व्याधिनाशक क्षमता और उसी के साथ साथ रसायन के रूप में काम करने वाली जो प्रॉपर्टी है वो अच्छे से इनहेंस हो जाए, तो इसके लिए जारण कर्म किया जाता है। अब दोस्तों इसी टॉपिक के अंदर थर्ड पॉइंट देखते हैं कि जारण कर्म या जारणा के भेद जो है वो कौन कौन से बताए गए, उसके बारे में देखते हैं। दोस्तों जारण के भेद की बात करें तो भेद मुख्य रूप से इसके दो ही होते हैं, एक तो भूचरी होता है और दूसरा जो है खेचरी होता है। इसमें से दोस्तों भूचरी जो है वो भूचरी महारस, उपरस, साधारण रस है ना, सबके साथ में अगर आप पारद को लेकर के जो है उसका जीर्ण करते हो, उसको उसका जारण क्रम करते हो तो वो जो है क्या कहलाता है, भूचरी जारण क्रम कहलाता है। लेकिन अगर इसी की जगह पर अगर अगर आप रत्न उपरत्न को प्रयोग में लेते हो तो जो प्रोसेस जो जारणा का क्रम यूज होता है, जो जारणा जारण क्रम है वो जारण क्रम क्या कहलाता है, खेजरी कहलाता है, ठीक है। तो मेन रूप से इसके दो ही भेद है, एक तो भूचरी और खेचरी। तो आपको दो नंबर में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भूचरी और खेचरी जो है किसके भेद है, तो जारण पूछ दे देगा, है ना। उसके बाद में बोलेगा बोल देगा संस्कार का भेद है या जारण क्रम का भेद है, मूर्छन का भेद है, इस तरह से आपको पूछ सकता है। तो आप मेनली याद रखना कि जो पारद है उस पारद के जारण क्रम जो है उस जारण क्रम के मुख्य रूप से दो भेद है, एक तो भूचरी और खेचरी, ठीक है। उसके बाद में जो भूचरी प्रोसीजर है दोस्तों, या फिर भूचरी जो जारणा भेद है उसके वापस तीन पार्ट में उसको डिवाइड किया गया है। इसके अंदर बाल जारण, युवा जारण और वृद्ध जारण, ठीक है। उसके बाद वृद्ध जारण को और आगे क्लासीफाइड किया गया है, जिसके अंदर गंधक जारण, स्वर्ण माक्षिक जारण, स्वर्ण जारण और रत्न जारण है, ठीक है। उसके बाद में उसी तरह से बाल जारण को भी वापस जो है वो फर्दर क्लासीफाई किया गया है, जिसके अंदर अभ्रक जारण, सर्वसत्व जारण, माक्षिक सत्व जारण, स्वर्ण जारण, दिव्य औषधि जारण, ठीक है। इस तरह से इसका क्लासिफिकेशन जो है वो यहाँ तक किया हुआ है। उसके बाद में दोस्तों अगर मैं इसके और क्लासिफिकेशन की बात करता हूँ तो ये तो मेनली क्लासिफिकेशन हो गया, जिसके अंदर मैंने आप लोगों को बताया कि मुख्य रूप से जो इसके क्या होते हैं, दो भेद होते हैं, जो कि एक तो भूचरी है और एक खेचरी है, ठीक है। और भूचरी और खेचरी के अलावा जो इसके बता रखे वो एक तो बाल जारण है, युवा जारण है और वृद्ध जारण है। उसके बाद उसका गंधक जारण, स्वर्ण माक्षिक जारण, स्वर्ण जारण और रतन जारण ये भी बता रखे हैं। तो आपको इस तरह से इसका क्लासिफिकेशन देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों इसमें एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है आपके लिए, वो इम्पोर्टेंट ये है कि जो मैंने आप लोगों को गंधक जारण बताया दोस्तों, ये गंधक जारण मुख्य रूप से आगे चल करके दो पार्ट में और डिवाइड हुआ है, जिसके अंदर एक तो बहिर्धूम गंधक जारण है और दूसरा जो अंतर्धूम गंधक जारण है। अब विशेष रूप से जो गंधक है, क्योंकि अपन ज़्यादातर जो जब भी जारण कर्म यूज़ में लेते हैं तो पारद के साथ में जनरली जो है वो गंधक ही यूज़ में लिया जाता है। तो दोस्तों इसलिए गंधक के दो और अलग क्लासिफिकेशन बता रखे हैं और इसी के बारे में आपको बुक में भी डिटेल दी हुई है, आप बुक में से भी देख सकते हैं। ठीक, जारणा का जो पहला भेद है वो है बहिर्धूम गंधक जारण। इसमें दोस्तों क्या करते हैं कि बालू का यंत्र विधि से इसको इस बहिर्धूम गंधक जारण को करते हैं और इसमें पात्र का मुख जो है कैसा होता है, खुला हुआ रहता है, इसलिए इसको अपन क्या बोल रहे हैं, बहिर्धूम बोल रहे हैं, ठीक है। तो बहिर्धूम गंधक जारण पहली बात तो क्या होगा, बालू का यंत्र विधि से करते हैं और दूसरा पॉइंट होगा कि इसमें पात्र का मुख जो है कैसा हो रहता है, खुला हुआ रहता है। अब दोस्तों आप सभी जानते हो कि जब पात्र का मुख खुला हुआ रहेगा तो उस कंडीशन में जो भी ऑक्सीजन सप्लाई सप्लाई है वो अच्छे से होगी तो पारद और गंधक का जो जीर्ण होने का प्रोसीजर है वो क्या होगा, शीघ्र कंप्लीट होगा, जल्दी से कंप्लीट होगा, जल्दी से पूरा होगा। तो इसलिए ये बहिर्धूम गंधक जारण प्रोसीजर जो है वो शीघ्र होने वाला प्रोसीजर है, जबकि अंतर्धूम गंधक जारण जो है वो मंद या फिर धीमी धीमी गति से होने वाला प्रोसेस है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अंतर्धूम गंधक जारण जो विधि है उसमें कच्चप या फिर भूधर यंत्र विधि से बंद कूपी मूसा या फिर यंत्र के द्वारा जो है वो कार्य किया जाता है या फिर जारण कर्म जो है वो किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से मेन रूप से तो इसके भेद क्या है, भूचरी और खेचरी है। लेकिन भूचरी और खेचरी के बाद में जब गंधक जारण जो कि वृद्ध जारण का सब क्लासिफिकेशन था, उस सब क्लासिफिकेशन गंधक जारण का भी इन्होंने आगे चल करके और जो है वो क्लासिफिकेशन कर दिया, जिसके अंदर आपको देखने को मिला कि गंधक के जो है उस गंधक के एक तो बहिर्धूम गंधक जारण था और दूसरा जो अंतर्धूम गंधक जारण है, ठीक है। इस तरह से इसके दो क्लासिफिकेशन किए गए। अगर आपको पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जारण के जो है भेद लिखे है, जारणा क्रम के जो भेद लिखे, तो आपको यहाँ से जो है ना पहला तो बूचरी और खेचरी बताना है, उसके बाद में आपको बाल जारण, युवा जारण और वृद्ध जारण, उसके बाद वृद्ध जारण के और क्लासिफिकेशन बता देना कि गंधक जारण, स्वर्ण माक्षिक जारण, स्वर्ण जारण और रतन जारण। यहाँ तक काफ़ी है, इसके आगे आपको बताने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि मेन जो क्लासिफिकेशन है वो यहाँ तक ही है, ठीक है। उसके बाद में आप गंधक जारण में सेकंड सब क्लासिफिकेशन डाल करके, सेकंड पॉइंट डाल करके भी लिख सकते हो कि गंधक जारण जो है वो वापस दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिसके अंदर बहिर्धूम गंधक जारण है और दूसरा जो है वो अंतर्धूम गंधक जारण। इस तरह से आप इसको कर सकते हो। अब दोस्तों ये तो हो गया कि जारण की जो डेफिनेशन है या जारण कर्म की जो डेफिनेशन है वो क्या है, और उसके बाद मैंने आपको बताया कि उसके यूज जो है वो क्या है, जारण कर्म या जारण कर्म को क्यों यूज़ में लेते हैं, और तीसरा मैंने बताया कि जारण के भेद जो है वो कौन कौन से बताए गए हैं। इस तरह से मैंने आपको इस टॉपिक के, इस जारण कर्म टॉपिक के अंदर मैंने आपको तीन सब पॉइंट जो है बताए, ठीक है। अब दोस्तों सबसे पहले अब अब दोस्तों इसी टॉपिक का जो लास्ट पॉइंट है वो लास्ट पॉइंट कुछ इस तरह से है कि जब भी जारण कर्म करते हैं तो जारण कर्म का जो ऑर्डर है वो क्या होता है, ठीक है। मतलब एक तरह से पहले जारण किसका होता है, पहले जीर्ण कौन होता है, बाद में जीर्ण कौन होता है और उसके बाद में जीर्ण कौन होता है। इस तरह से आपको है ना उसका ऑर्डर थोड़ा याद रखना है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि यंत्र के साथ में अपन गंधक आदि द्रव्य लेते हैं, जिसके अंदर आप धातु को ले सकते हो, उपधातु को ले सकते हो, महारस को ले सकते हो, उपरस को ले सकते हो, साधारण रस को ले सकते हो, रत्न को ले सक ले सकते हो, उपरत्न को ले सकते हो, इतने सारे आप द्रव्य लेते हैं। जब पारद पारद जब इतने सारे अलग अलग द्रव्यों के साथ में अब अगर आप अंतर्धूम विधि का प्रयोग कर रहे हो या बहिर्धूम विधि का प्रयोग करते हो, जब उस पात्र में रखा हुआ रहेगा तो पहले जीर्ण जो है वो कौन होगा, ठीक है, या फिर सबसे पहले जीर्ण जो है वो कौन होता है, तो सर्वप्रथम गंधक का जारण होता है, ठीक है। उसके बाद में अभ्रक, स्वर्ण माक्षिक के सारे जो भी महारस, उपरस, साधारण रस बताए हुए इनका जारण होता है, और लास्ट में जो है वो नागवंग और रत्न आदि का जो है जारण होता है। मतलब सबसे पहले क्या है, गंधक का जारण, उसके बाद में अभ्रक, स्वर्ण माक्षिक, सत्व, इन सब का जारण होता है, और उसके बाद में द्रव्य, नाग, वंग, रत्न, इन सब का जारण देखने को मिलता है। और मैंने आपको फर्स्ट वाली वीडियो जब बताई थी दोस्तों, तो उसमें मैंने आपको पारद के पर्याय बताए थे, और उस पारी पर्याय के अंदर मैंने दोस्तों आपको टोटल मिला करके पांच पर्याय बताए थे, जिसमें रस, रसेंद्र, सूत, पारद और मिश्रक, ये पांच पर्याय मैंने आपको बताए थे, सिनोनिम बताए थे, जिसमें एक सिनोनिम था मिश्रक। मिश्रक का मतलब आप लोगों को पिछले वाली वीडियो में मैंने थोड़ा इसके बारे में बताया था।
मिश्र का मतलब है कि जो भी महारस, उपरस, साधारण रस, धातु, उपधातु, ये सारी चीज़ें इनको अपने साथ में डिसोल्व कर लेता है, समाहित कर लेता है। तो पारद इन सबको अपने साथ में जीर्ण कर देता है। तो जीर्ण करने के दौरान उनका ऑर्डर क्या होता है, एक तरह से वही ऑर्डर मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले गंधक का जारण होगा, उसके बाद में अभ्रक स्वर्ण माक्षिक का जारण होगा और लास्ट में जो है नागवंग रतन इन सब का जारण देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये था आज, आज की वीडियो का पहला टॉपिक जो कि था जारण कर्म, जिसमें मैंने आपको डेफिनेशन बताई। सेकंड मैंने बताया कि इसके यूज जो है वो क्या है, इस जारण कर्म को यूज में क्यों लिया जाता है। थर्ड मैंने बताया कि जारणा के भेद या जारण कर्म के भेद या फिर इसके टाइप्स या फिर इसका क्लासिफिकेशन जो है किस तरह से है उसके बारे में बताया। और इस पॉइंट के लास्ट पॉइंट में मैंने आपको बताया कि जारणा कर्म जो है वो क्या होता है, मतलब कि जारणा के दौरान अलग अलग द्रव्यों के जीर्ण होने का ऑर्डर जो है वो क्या होता है उसके बारे में बताया। दोस्तों आज की वीडियो के सेकंड टॉपिक के बारे में बात करते हैं, वो है मूर्छना। ठीक है दोस्तों, मूर्छना की बात करें तो मूर्छना में सबसे पहले डेफिनेशन है कि पारद में गंधक के सहयोग से अथवा गंधक के बिना ही निश्चित रूप से व्याधिनाशक शक्ति की उत्पत्ति करने की प्रक्रिया को मूर्छना कहते हैं। मतलब कि पारद प्लस गंधक, ठीक है, या फिर पारद में बिना गंधक के सहयोग के अगर आप उसमें जो भी व्याधिनाशक प्रॉपर्टी है या फिर यह बोलो कि डिजीज़ को ख़त्म करने की जो पावर है वो अगर आप उसमें उत्पन्न करते हो तो वो प्रक्रिया क्या कहलाती है, मूर्छना कहलाती है। ठीक है, ये तो हुई बात दोस्तों डेफिनेशन की। डेफिनेशन के बाद में सेकंड बात करते हैं कि इस मूर्छना के भेद जो है कौन कौन से बता रखे हैं। ठीक है, तो भेद में दोस्तों दो तरह से क्लासिफिकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसमें सबसे पहला तो होगा कि गंधक के आधार पर, मतलब कि गंधक की उपस्थिति है या नहीं उसके आधार पर इसका क्लासिफिकेशन देखने को मिलता है, जिसमें सगंध मूर्छना और निर्गंध मूर्छना। अगर गंधक के साथ में पारद को रखते हुए अगर आप व्याधिनाशक क्षमता उत्पन्न करते हो तो वो प्रोसीजर जो है या फिर वो विधि जो है वो क्या कहलाती है, सगंध मूर्छना कहलाती है। और अगर पारद में बिना गंधक सहयोग के ही आप अगर व्याधिनाशक क्षमता उत्पन्न करते हो तो वह क्या कहलाती है, निर्गंध मूर्छना कहलाती है। तो ये गंधक के आधार पर पहला क्लासिफिकेशन देखने को मिला। सेकंड क्लासिफिकेशन जो है वो इसी का सब डिवीजन है, जिसमें आपको अग्नि के आधार पर देखने को मिल रहा है, जिसमें स अग्नि और निराग्नि, मतलब कि सगंध मूर्छना भी दो प्रकार की, एक तो स अग्नि सगंध मूर्छना और निरअग्नि सगंध मूर्छना। इसी तरह से निर्गंध मूर्छना मूर्छना भी दो तरह की, स अग्नि और निराग्नि। ठीक है, इतना के बाद दोस्तों साग्नि और निराग्नि जो सगंध मूर्छना है और उसी तरह से निर्गंध मूर्छना है, उनके भी आगे क्लासिफिकेशन और किए गए, जिसके अंदर रस परपटी, रस सिंदूर, मकर ध्वज, मल्ल सिंदूर, समीर पन्नक रस है ना। उसी तरह से सअग्नि निर्गंध मूर्छना के जो रस पुष्प मुग मुग्ध रस है ना, उसी के साथ साथ सगंध मूर्छना का निराग्नि में जो है क्या बता रखा है, कजल्ली बता रखा है। ठीक है, तो एक तरह से यहाँ से आप दिमाग लगा सकते हो कि सगंध मूर्छना जो कजल्ली है वो कजल्ली क्या है, एक प्रकार की मूर्छना में सगंध मूर्छना निराग्नि का भेद है। ठीक है, इस तरह से भी आप थोड़ा सोच सकते हो।
उसके बाद दोस्तों सेकंड जो क्लासिफिकेशन बता रखा है मूर्छना का, वो क्लासिफिकेशन बता रखा है किसके आधार पर, पिष्टी के आधार पर। जिसमें दोस्तों अगर मैं धातु पिष्टी की बात करता हूँ तो कनक पिष्टी, रजत पिष्टी, ताम्र पिष्टी, अभ्रक सत्तु पिष्टी, कांत लोह पिष्टी, ठीक है। इस तरह से जो है मूर्छना के भेद बता रखे हैं, जो आपको ज़्यादातर याद रखने वाली चीज़ें हैं, है ना। और इसमें से भी अगर आप बीएमएस लेवल तक के हो या फिर आपको अगर पेपर में पूछ लिया जाए कि मूर्छना के भेद लिखो, तो मूर्छना के भेद दोस्तों आपको किस तरह से लिखने हैं उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि मूर्छना के भेद लिखो तो उसमें आपको यहाँ से जो है ना बस इतना सा ही बताना है, इससे ज़्यादा आपको बताने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि B M S U G level तक इतना जान लेना काफ़ी है। उसके बाद मूर्छना के भेद और आप सेकंड टाइप्स जो क्लासिफिकेशन पिष्टी के आधार पर बता सकते हो, जिसमें धातु पिष्टी के जो भी चार पाँच भेद है ये आप उसमें लिख सकते हो। इसके बाद दोस्तों मूर्छना के लक्षण की बात करें तो लक्षण में सबसे पहला पॉइंट है कि पारद अपनी गुरुता एवं चंचलता को त्याग कर कजली रूप में परिवर्तित हो जाए, यही मूर्छना प्राप्ति का लक्षण। जब आपने पारद को और गंधक को, इन पारद और गंधक इन दोनों को जब आपने साथ में रखा और साथ में रखे, जब ये पूरा का पूरा पारद अगर आपको कजली की आभा के जैसा, कजली के रूप के जैसा देखने को मिलता है, तो वही क्या है, मूर्छना का लक्षण है। मतलब एक तरह से मूर्छना प्रोसीजर कंप्लीट हुआ, इसका आप पता कैसे लगा सकते हो कि अगर कजली रूप में आपको पारद अपनी चंचलता और गुरुता को त्याग करके प्राप्त हो जाता है, इसका मतलब है कि जो भी मूर्छना है वो कंप्लीट हो चुकी है, या फिर मूर्छना विधि जो है वो पूरी हो चुकी है। मूर्छना के फल की बात करें दोस्तों तो देह सिद्धि प्रदान करने का काम करता है और व्याधि का विनाश करने का काम करता है। व्याधि नाशक तो होगा ही सही, क्योंकि जारण क्रम में मैंने आप लोगों को यही बोला था कि व्याधि नाशक और रसायन के रूप में और अच्छा इसको बनाने के लिए अपन इन प्रोसीजर को यूज़ में ले रहे हैं। और मूर्छना का भी फल यही है कि देह सिद्धि, देह सिद्धि का मतलब होता है कि जो भी स्वस्थ व्यक्ति हो, स्वस्थ व्यक्ति को स्वस्थ रखने के लिए भी अपन पारद का प्रयोग कर सकते हैं और व्याधि का विनाश करने के लिए भी अपन पारद का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये मूर्छना का फल होता है। अब दोस्तों इस मूर्छना टॉपिक के अंदर मैं सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक आप बताने वाला हूँ वो है कि मूर्छना और मूर्छन के बीच में डिफरेंस क्या है, भेद क्या है। दोस्तों इस पारद चैप्टर के Part 4 में मैंने आपको इस ये मूर्छना के बारे में बताया, ठीक है। और इससे पहले जो पार्ट थर्ड था उस थर्ड में मैंने आपको अष्टविध संस्कार बताए थे और उन अष्टविध संस्कार के अंदर मैंने आपको तीसरे नंबर का संस्कार बताया था जिसका नाम था मूर्छन, ठीक है। टोटल जो 8 थे वो कुछ इस तरह से थे कि, है ना, टोटल जो 8 संस्कार थे दोस्तों उसमें स्वेदन, मर्दन, मूर्छन, उत्थापन, पातन, है ना, उसके अलावा बोधन, नियामन और दीपन, ठीक है। ये टोटल मिलाकर के 8 जो है वो संस्कार मैंने आपको डिटेल में पिछले वाली वीडियो में बताए थे, ठीक है। तो उसमें तीसरे नंबर का जो संस्कार था वो मूर्छन संस्कार था और यहाँ पर मैंने आज की वीडियो में जो Part 4 है उसके अंदर मैंने आपको मूर्छना के बारे में बताया। तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, क्योंकि एक आ की मात्रा का डिफरेंस शब्द के अकॉर्डिंग है, लेकिन अगर मैं प्रोसीजर की बात करता हूँ और इनके अगर मैं अस्तित्व की बात करता हूँ तो अस्तित्व इनका अलग अलग है। मूर्छन जो है वो एक प्रकार के अष्टविध संस्कार के अंदर आने वाली तीसरी स्टेप का पॉइंट है, जबकि मूर्छना जो है वो एक प्रकार का अलग पूरा का पूरा प्रोसीजर है जिसमें पारद को गंधक के साथ में मिलाकर या फिर गंधक के बिना आप क्या कर रहे हो उसमें व्याधिनाशक क्षमता उत्पन्न कर रहे हो, उसको अपन मूर्छना बोलते हैं। तो मूर्छन जो है वो क्या है कि पारद के नैसर्गिक दोषों को दूर करने के लिए पारद का तृतीय संस्कार होता है, मतलब कि जो भी अष्टविध संस्कार उसमें तीसरे नंबर का जो संस्कार है वो कौन सा है, मूर्छन है। जबकि अगर मैं मूर्छना की बात करता हूँ तो पारद में व्याधिनाशक गुण उत्पन्न करने का जो काम करता है या फिर पारद में व्याधिनाशक गुण उत्पन्न करने की जो विधि है उसको अपन क्या बोलते हैं, मूर्छना बोलते हैं। सेकंड जो डिफरेंस है दोस्तों मूर्छन और मूर्छना के अंदर, वो है कि पारद मूर्छन संस्कार में प्रयुक्त औषधियों से नष्ट पिष्ट हो जाता है और मूर्छना में पारद सेवन करने योग्य होता है। मतलब जब मैंने मूर्छन पढ़ाया था तो उस दौरान मैंने आपको बोला था कि औषधियों के साथ में आपको पारद को तब तक जो है ना हिलाना डुलाना है तब तक कि वो जो है नष्ट पिष्ट नहीं हो जाए, मतलब कि बिल्कुल पिष्ट के जैसा नष्ट नहीं हो जाए तब तक आपको उसको जो है वो क्या करना है, उसको चलाते रहना है, ठीक है। जबकि यहाँ पर मूर्छना के लास्ट में आपको जो पारद मिल रहा है वो कैसा मिल रहा है, सेवन के योग्य मिल रहा है, क्योंकि उसमें रसायन का गुण भी है और व्याधिनाशक गुण भी है, ठीक है। थर्ड जो दोस्तों डिफरेंस इसमें बताया गया है वो बताया गया है कि मूर्छन की वजह से दोस्तों पारद में उपस्थित जो भी नाग भंग आदि जो भी दोष है वो सारे के सारे क्या हो जाते हैं, मूर्छित हो जाते हैं। जबकि यहाँ पर मूर्छना के परिणाम स्वरूप जो पारद आपको प्राप्त हो रहा है वो कजल्ली, परपटी, रस सिंदूर, स्वर्ण स्वर्णवंग है ना, रस कर्पूर, मुग्ध रस आदि रूपों में अनेक वर्ण का जो है वो हो जाता है। तो ये अलग अलग है कि मूर्छन क्या होता है, उसके डेफिनेशन क्या है और वो कहाँ पर और वो किस विधि के अंदर यूज में हो रहा है, और मूर्छना क्या है, ठीक है। और जब पारद का मूर्छन प्रोसीजर करते हैं तो उससे पारद कैसा प्राप्त होता है और मूर्छना करते हैं तो उससे पारद कैसा प्राप्त होता है। जो मूर्छन अष्टविध संस्कार का प्रोसीजर वो पारद में क्यों किया जा रहा है और मूर्छना जो है क्यों की जा रही है, ये मैंने आपको बताया। दोस्तों इसमें तीन ही डिफरेंस मेन रूप से बता रखे, लेकिन इसके अलावा और भी डिफरेंस जो आप बुक में से देख सकते हो अगर आपकी बुक में दिए हो तो, वरना आपको टॉपिक जो है वो अलग अलग सेपरेट पढ़ने पड़ेंगे, तभी आप इन दोनों में डिफ्रेंशिएट कर पाओगे। तो भी मैक्सिमम तीन डिफरेंस जो है वो काफ़ी है। तो इस तरह से ये आज की वीडियो के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो दो नंबर में अगर पूछेगा तो इसमें से ही पूछेगा कि मूर्छन और मूर्छना में जो है डिफरेंस क्या है, मूर्छन क्या है और उसी के साथ साथ मूर्छन जो है वो क्या है, इससे रिलेटेड ही आपको इसमें पूछ सकता है। दोस्तों अब बात करते हैं आज की वीडियो के लास्ट टॉपिक के बारे में जो कि है कजल्ली, ठीक है। दोस्तों जब मैंने परिभाषा प्रकरण पढ़ाया था तो उस दौरान भी मैंने आपको कजल्ली की डेफिनेशन बताई थी, तो भी मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ, बता देता हूँ कि जो पारद है उस पारद को अगर आप गंधक आदि द्रव्य या फिर धातु, ठीक है, आप गंधक आदि द्रव्य भी ले सकते हो पारद के साथ में या फिर आप धातु भी ले सकते हो, ठीक है। तो पारद के साथ में गंधक आदि द्रव्य या फिर धातु को रख करके मर्दन करना। अब मर्दन कब तक करना, जब तक कि कृष्ण वर्ण का चमकीला चूर्ण जो आपको प्राप्त नहीं हो जाता तब तक अगर आप लगातार मर्दन करते हो तो उस प्रक्रिया को अपन क्या बोलते हैं, कजल्ली निर्माण प्रक्रिया बोलते हैं और इसको अपन कजल्ली बोलते हैं, ठीक है, पारद की कजल्ली बोलते हैं। ऊपर डेफिनेशन भी लिख रखी है कि पारद के साथ में गंधक आदि द्रव्य या किसी धातु को मिलाकर मर्दन करके कृष्ण वर्ण का चमकीला वर्ण, चमकीला चूर्ण बना लेना क्या कहलाता है, कजल्ली कहलाता है। तो इस तरह से आपको याद रखना है। सेकंड दोस्तों कजल्ली के पर्याय की बात करें तो कज्जल और कजली का इसके दो पर्याय बताए गए हैं। और अब बात करते हैं कि कजल्ली निर्माण जो है वो क्यों किया जा रहा है, उसकी बात करते हैं। दोस्तों कजल्ली निर्माण का मेन उद्देश्य जो है ना वो यही है कि अनेक प्रकार के रस निर्माणों में जो है पारद का यूज किया जाता है और पारद को यूज करने से पहले उसको कजल्ली रूप में कन्वर्ट करना जरूरी है, इसलिए अपन इसका कजल्ली का निर्माण कर रहे हैं। उसके अलावा धातुओं का मारण करने के लिए भी इसका प्रयोग करते हैं जब यह पारद की कजल्ली बनाना जरूरी है।
दोस्तों नीचे जो एक चीज़ लिखी हुई है रेड लाइन में, वो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब आप कजली का निर्माण कर रहे हो तो कजली में एक तो आप पारद यूज़ में ले रहे हो और गंधक आदि द्रव्य या फिर कोई भी ना कोई आप धातु जो है यूज़ में ले रहे हो। अब दोस्तों इनकी मात्रा कितनी कितनी लेनी है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात ये आती है। तो मात्रा के लिए यहाँ पर नीचे जो मेन पॉइंट है वो लिखा हुआ है कि यहाँ पर आपको जो भी द्रव्य है या फिर कोई भी धातु औषधि जो भी आप प्रयोग में ले रहे हो वो और पारद दोनों आपको समान मात्रा में लेने हैं। जब आप समान मात्रा में लोगे तो इसका परिणाम स्वरूप प्राप्त होने वाली कजली भी जो है वो उसी के समान अनुपात में आपको प्राप्त होएगी, इसलिए दोनों आपको समान मात्रा में लेने हैं, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है कि पारद आदि गंधक का प्रयोग उसी मात्रा में करना चाहिए जितनी मात्रा में द्रव्य हो। जैसे कि द्रव्य की मात्रा समभाग में एवं पारद की अधिकता होगी तो इस कंडीशन में जो आपको कजली मिलेगी उसमें भी क्या होगा कि जो द्रव्य है उस द्रव्य की मात्रा समभाग में प्राप्त होगी और उसी के साथ साथ पारद जो है उस कजली के अंदर क्या होगा, अधिक होगा। तो आप मतलब आप जिस तरह का जिस तरह का उनका अनुपात लोगे, उनका रेशियो लोगे, उसी तरह के आपको कजली मिलेगी। अगर आप मान लो कि पारद जो है वो वन ले रहे हो और अगर आप द्रव्य जो है वो फाइव ले रहे हो तो आपको कजली जो प्राप्त होगी वन एस टू फाइव वाली ही प्राप्त होगी, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझ लेना, मतलब कि दोनों जो आपको समभाग लेना है। कजली के गुण की बात करें दोस्तों तो गुण में लिखा हुआ है सबसे पहला कि संपूर्ण रोगों को दूर करने वाली होती है, त्रिदोष शामक होती है और पुंसत्व शक्ति में जो है वृद्धि करने वाली होती है। दोस्तों कजली टॉपिक का जो लास्ट पॉइंट है वो लास्ट पॉइंट है कि कजली की परीक्षा जो है किस तरह से की जाती है, मतलब एग्जामिनेशन जो है किस तरह से करते हैं उसके बारे में देखते हैं। दोस्तों अगर एक अच्छी कजली आपको प्राप्त होती है तो उसमें क्या क्या प्रॉपर्टी होगी उसके बारे में देखें तो सबसे पहला पॉइंट है कि चमक जो उसमें अनुपस्थित होगी, ठीक है। और दूसरा पॉइंट है कि चिकनी और कोमल वो होगी और सूर्य की रोशनी में देखने पर पारद के सूक्ष्म कण जो है नज़र उसमें नहीं आएंगे, क्योंकि सूक्ष्म कण नज-, सूक्ष्म कण नज़र न आने का मतलब है कि कजली जो आपने बनाई है वो अच्छी है, अच्छी क्वालिटी की है। इसका प्रयोग जो है आप किसमें कर सकते हो, अलग अलग तरह की रस वस्तु के निर्माण में कर सकते हो। इस तरह से इन तीन प्रॉपर्टी, पहले प्रॉपर्टी तो क्या है कि उसमें जो चमक है वो अनुपस्थित होती है, दूसरी है कि वो चिकनी और कोमल होगी, और तीसरा होगा कि सूर्य की रोशनी में देखने पर सूक्ष्म कणों का सूक्ष्म कणों का नजर न आना। ये अब दोस्तों कजली बनाने का जो मेन मकसद था वो मकसद था कि अलग-अलग तरह की औषधियाँ बनाना। अब अलग-अलग तरह की औषधियाँ मतलब अलग-अलग तरह के कजली के योग जो है क्या-क्या बनाए जा सकते हैं उनके एग्जाम्पल के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहला जो कजली का योग है दोस्तों वो है कि रस परपटी, सेकंड है रस सिंदूर, तीसरा है मकर ध्वज, चौथा है सिद्ध मकर ध्वज और सर्वांग सुंदर रस, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये चार पांच याद रखना है क्योंकि दो नंबर पूछ सकता है कि क-, कि कजली के जो है कोई भी चार योग लिखो तो उस टाइम आपको लिखने रहेंगे कि रस सिंदूर, रस परपटी, मकर ध्वज और उसके अलावा सिद्ध मकर ध्वज, ये सारे जो चार पाँच है आप याद रख लेना क्योंकि दो नंबर में आपको पूछा जा सकता है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें सबसे पहले देखा कि जारणा या जारण कर्म क्या होता है, उसके बाद में देखा कि पारद का जो मूर्छन है, पारद का मूर्छना कर्म जो है वो क्या होता है, और उसी के साथ साथ मूर्छना और मूर्छन दोनों अलग-अलग जो प्रोसीजर है उसमें डिफरेंस क्या है, और आज की वीडियो के लास्ट में देखा कि कजली जो है किस तरह से बनाई जाती है, कजली की डेफिनेशन क्या है, और एक अच्छी कजली की परीक्षा है एग्जामिनेशन जो है वो किस तरह से करते हैं इसके बारे में देखा। दोस्तों आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो की उस नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगा इसी पारद चैप्टर के Part 5 के बारे में, और वो Part 5 आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि उस Part 5 में जो मैं आपको चीज़ें पढ़ाने वाला हूँ दोस्तों उनमें से मैक्सिमम पॉसिबिलिटी के आपको लॉन्ग आंसर टाइप का क्वेश्चन पूछने को क्वेश्चन देखने को मिलता है, जिसमें आपको 10 नंबर या फिर 5 नंबर का मैक्सिमम क्वेश्चन जो है इसमें देखने को मिलता है पारद में से, ठीक है। तो इसलिए उस वीडियो को ज़रूर देखना, जिसमें दोस्तों उस वीडियो के अंदर अपन डिस्कस करेंगे कि पारद की अलग अलग कल्पना या फिर पारद की विविध कल्पना जो है वो क्या क्या होती है उसके बारे में बात करें, जिसमें आप लोगों ने सुना भी होगा कि खल्वीय कल्पना, कोपी पक्व कल्पना, है ना, ये अलग अलग तरह की जो कल्पना है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। Thank you so much guys.